Dear Students, पार्ती स्विदान दे तीसरे पाग विच मौलक दिकार हांदी विवस्ता केती गई है. ए मौलक दिकार पार्ती नागरिकान ले बहुत महत पूर्ण हन, अते विशेश करके राजनीती शास्त्र दे विद्यार्तियां ले ए अधिकार होर भी ज़्यादा महत पूर्ण हन. एस क्वस्चन दे विच असी दियान करांगे की, केड़े केड़े अधिकार मौलक दिकार हांदी श्रेनी विच ओंदे हन, अते ओकेड़े ताथ हन, जिना करके इनदा एक विशेश रुटबा है पार्ति स्विदान के परनाली दे विच जिना करके इननों मौलक दिकार फंडेमेंटर राइट्स के हाजन्द है. मौलक दिकार आम कनूना द्वारा दिते दिकारां तो डिफरेंट हन, क्योंकि एहे जो अधिकार हन, इना दी विवस्ता स्विदान विच ही किती गी है, इननों आम कनून द्वारा बदल्या नहीं जा सकता, स्विदान को सोध द्वारा ही बदल्या जा सकता है, अते कोई सरकार इना दिकारान नों खोर नहीं सकती. पार्त विच मौलक अधिकारान दा इतिहास जा कहले कि मौलक अधिकारान दी मांग दा इतिहास काफी पुराणा है सब तो पहला अमरीकी सविदान दे विच नागरिकान ली अधिकार पत्तर शामल कीता गया सी उस अधिकार पततर दा पार्थी लोकां दे काफी प्रभाव सी अ ते पार्थी शुतन्तर ता संगरामी मांग कर रहे सी की पार्थी सविदान दे विच भी जड़की उससम एंग्रेजान दोरा बनाया जान दासी पार्त दा सर्वुचकरून उदे विच भी नागरिकान दे मौलक दिकारानों शामल कीता जावे उनिसो सताई दे विच जदो साइमेन कमिशन पार्त दे विच आया था पार्त दे लोका ने एस कमिशन दे अग्धेवी मंग रखी कि जेडियां सफार्षा ऐस ऐस कमिशन ने करनी आहन फूचर दे पारती से विदान लई उना दे विच एस सिफार्ष नू शामल कीता जावे कि पार्ति लोग का दू मौल के दिकार देते जान, परन्तु पार्ति लोग का दू इस मांग नू पुर्वान नहीं कीता गया। इकता कि से विदेशी सरकार्दवारा एस दे परवान कीते जान दी पहला ही कोई बहुती समभावना नी सी। दूजा गेड़ा ब्रिटिश पॉलिटिकल सिस्टम है उदे विच पार्लीमेट नू सरवुच मन्या जान दा है। उदे विच मन्या जान दा है कि कोई को नू सरवुच नहीं है। जो पार्लीमेट ने देता ओही सफीशेंट है। इंडिया दे विच मुसल्म, सेख, क्रिस्चन दे विचरण विचेंट है। उदेने विशेशता ओरते शामल किता गया। इस कमेटी ने जो रपोर्ट त्यार किती उस रपोर्ट देदार थे ड्राफ्टिंग कमेटी ने मौलक दिकारांदा ड्राफ्ट त्यार किती पार्ती नागर केंदे मौलक दिकारांदा जो चैप पाग है वो पाग तीज्य है तीसरी पाग दे बीच मौलक दिकारांदा वर्न की था गया है इहे पाग इहे पाट आर्टिकल बारां तो लेके पैंती तक इस दा विसार है इस विच छे मुखव दिकार हैं जिमेंकी समानता दा दिकार आर्टिकल 14 तो 18 तक सुतंतर दा दिकार उन्नी तो 22 तक स्योशन वरुद दिकार आर्टिकल 24 तार्मिक सुतंतर ता पच्ची तो 8 सब्याचार का ते विद्धिक दिकार 39 अते सविधान को उपचारांदा अधिकार आर्टिकल बती इस तो बिना एस पाग दे शुरू दे विच आर्टिकल 13 दे विच किहा गया है कि मौलक दिकारां वरुद सरकार कोई कनून नहीं बना सकती यह जड़ा आर्टिकल 13 है अति यह जड़ा आर्टिकल बती है यह दो में आर्टिकल मिल की इना अधिकारां नों अधिकार दी उलंगणा हुंदी है ताँ ओह अपने अधिकार दी सुरख्या सुप्रीम कोट दे राहीं करवा सकता है मौलक अधिकार ऐसली विशेश हैं क्योंकि आर्टिकल 13 अते बती ने इन अधिकारानों कुछ विशेश स्टेट से एक परदान केता है विशेश स्टेट से है जड़ा आर्टिकल 13 तो ही शुरू हो जाना है इसने पहली ही कलाज विच कहा गया है कि और लाज इन फोर्स इन टेरिटरी आफ इंडिया पार्त देखे तरदे विचे जिनने भी कनून हन होन तक चल रहे हैं लागू होई होई हन उनननदा जेड़ा वी कुई लाईन, जेड़ा वी कुई पाग मौल के दिका रांदे वरुद्ध है वो कन्ट्रेडिक्षन दी हाद तक, इनकूंसिस्टेंसी दी हाद तक वो एड समझा जावेगा, इन इफेक्टिव समझा जावेगा पाव जड़े हुनता कि कनून ने, वो मौल कदिका रांदे ये वरूद ने, ता हो राद समझे जानगी, ते दूसरी कलाज दे विच किया गया है कि, इन फ्यूचर स्टेट कोई ऐसा कनून नहीं बनावेगी, स्वरकार कोई ऐसा कनून नहीं बनावेगी, जड़ा मौल कदिक करांदी उलंगना करता हुए, अते इसे दे विचे अगे इस दा विसार करते हुए लिखिया गया है कि हरेक किसम दा ओर्डर, बाई ओर्डर, ओर्डिनेस, रूल, ला, रेगुलेशन, नोटिफिकेशन उनु कनून ही मन्या जावेगा, पाव ना कनून बन सकता है, ना रू आठीकल, आठीकल, दे नाड़, इस दे विचे थोड़ी जी तुपदिली रहें किहा गया ऐसे कि जे स्विदान दे विचे सोध किती जान दी है, ता स्विदान का सोध जड़ी जड़ी ओस नु इस आर्टिकल दे अदर आरते चैलेंज नहीं किता जा साकता।, पाव नोन नहीं बनाया जा सकता। इना अधगा रांदे खिलाफ , परँनतु इना अधगा रांदेशी सोध केंती जा सकती है। पहले इप्षित्वाकों सब्सक्रान कि देनेद्युक्षे रॉटिरोगई सो отлич अधिकार सानों देते हैं पागती जेने इना देविचे सब तो पहला दिकार है समान तादा दिकार यहे जो अधिकार है यहे आर्टिकल 14 तो लेकि 18 तक के सता भी स्थार है आर्टिकल 14 देविच किया गया है Equality Before Law इस विचे विवस्ता केती है कि किसे भी व्यक्ती नो पावयो नागरी को हो वे पावयो बाहर तू आके वैसे ते रह रहा हो वे किसे भी व्यक्ती नो सकनून दी समान सुरख्या देग्ड़ूं इनकार नहीं कीता जा सकता एधिकार सारे व्यक्तियनु प्राप्त हैं केवल नागरिकानु प्राप्त नहीं हैं जे कोई बाहरदा व्यक्ति भी पार्त ते विचे किसे समय रह रहा है जा किसे बिजनस ले सलसले दे विच आया होया है उसनु भी एधिकार प्राप्त है दूसरा अधिकार है आर्टिकल 15 दे तहत पेद पावदी मनाही, आर्टिकल 15 विवस्ता करदा है कि कि राज जा सरकार किसे भी नागरिक नाल केवल ते केवल तर्म नसल जात लिंग अते जन्म स्थान देदार ते विदकरा नहीं करेगी, ते इना अधिकारां ते किसे भी दे विचे जानतों, होटलां दे विचे जानतों, पबलिक प्लेसिज दे जानतों, नहीं रोकिया जा सकेगा, ते सरकारी ता नल बने, जन्तक वर्तों लिए बने, जड़े खूदे, तलाब ने, सड़का ने, उना ते जानतों, सबंदी कोई विदकरा नहीं किता जावेगा इनादारां ते, रंग देदार ते, नसल देदार ते, जात तर्म देदार ते परन्तु एक छोट है, एस समानता तो, ओ छोट ए है कि कमजोर वर्गां ली, इस्तरियां अते बच्चेयां ली, राज विशेश विवस्थावां कर सकता है इस्तिरियां लई कर सकता है, बच्चेयां लई कर सकता है, अति जड़े कमजोर वर्गने समाज दे उनन लई भी कर सकता है. इस Article दे अतीन विदिक संस्तावां दे विच दाखला देविच जो रेजर्वेशन कीती जान दी है उस नो एलोग कीता गया है समानता दे दिकार दे विच ही तीसरा दिकार है समानता दा दिकार मौकया दी पराप्ती से बन दी अवसर दी समानता इसे विच केहा गया है कि आर्टिकल 16 केहा गया है कि सरकारी पद्वी जा रुजगार प्राप्ति ले सारे अनू मौक्यां दी समानता होगी किसे सरकारी नौकरी दी प्राप्तिली राज, द्वाराज, सरकार, द्वारा, नागरिका, नाळ कोई वित्करा नि किथा जावेगा परन्तु इत्फे वी एक छोट है वो छोट ए है कि जे राज नो लगे कि कोई वर्ग पच्छडया होया है सरकारी नौकरियां दी प्राप्ति देविच ता उस वर्ग देली नौकरियां देविच उस वर्ग देली तरक्यां देविच राखमा करन किता जा सकता है पाव इहे जो आर्टिकल 16 है इहे मौक्यां दी समानता दी गरंटी दिन्दा है परन्तु जेड़ा वर्ग बहुत पिछे रह गया होगे उस वर्ग नो बराबर ले उन दे लई जे किसे रेजर्वेशन दी जरूरत पेंदी है ता उस रेजर्वेशन नो अलाव भी करता है विवस्था नहीं करता है उस रेजर्वेशन दी अलाव करता है कि सरकार चाहिता कर सकती है स्वानता देदिकार देदी नहीं अगला दिकार है छूत चात दी समापती अबोलोशन अफ अन्टेचबिल्टी आर्टिकल सेवन्टी छूत चात पारती समाज दी को बहुत पराणी बुराई चल रही है एक बमारी है पारती समाज नों लगी ही इस बमारी दे हुंदियां पारती समाज देविच किसे भी हालत देविच समानता स्थापत नहीं किती जा सकती इसलिए आर्टिकल स्तारा ने क्या है कि छूत चात हजड़ा यह एक सजा योग अपराद है कोई इस देविच प्रैक्टिस नहीं कर सकता कोई इस देविच विश्वाश नहीं कर सकता कोई इस देविच प्रोसा नहीं कर सकता अति इस आर्टिकल देविच सरकार नो निर्देश देता गया है कि सरकार जल्दी तो जल्दी कोई ऐसा कुनून मनावे जेड़ा सजावा वी निश्चत करे कि किस अपराद दी एस सबंदी की सजा होवेगी एसलिए जड़ी जम्मेवारी एस आर्टिकल दे इन सरकार नों मिली सी ओस जम्मेवारी दी पालना करदे हुए संस्द ने छूत चाथ अपराद कुनून 1955 अंटैचिबिल्टी ओफैंसेज एक्ट बनाया फिर 1976 दे विचे इस कनून नामदर के प्रोटेक्शन आफ सिविल राइट सेक्ट 1976 कर देता गया यह जड़ा एक्ट है यह चूत चाथ दी समाप्ती करता है पूरी तरह पार्थ दे विच्छों ते इस सबंदी सजावान दी विवस्ता भी करता है अगला आखरी इदिकार है स्वांता दे इदिकारां दी कैटेगरी दे विच उपादियां दी समाप्ती पार्थ दे विच राज महराज दे समें भी अंग्रेज दे समें भी कुछ उपादियां देती है जान दियां सी कुछ व्यक्तियानों जड़े सरकार दे नजदी की हुंदे सी ते ओ उपादियाने जड़ियां ओ हो समाज दे विच उच नीच दी पावना पैदा कर दियां सी नैचरल लेकि जदों किसे व्यक्तियनों उच्छी उपादी देते गी जाता बाकी ने जड़े उदे मुकाबले नीवा महसूस कारन गया अपने आपनों एसलिए आर्टिकल 18 दे विच सरकार देते गी है कि सरकार द्वारा सैनक अते अकादमिक खेतर तो छुट इना तो सिवाए होर कोई उपादी परदान नहीं किती जावेगी तेड़े पार्थ दे नागरी किनों किसे विदेशी राजतों भी कोई उपादी पराप्त नहीं कर सकंगे नागरी का तो बिना जड़े व्यक्ती पार्थ दे नागरी किता नहीं बट पार्थ दी सरकारती दी कोई नौकरी कर रहे हैं किसे लापद एक पदवी ते लगे हुए हैं ओ भी साधे राष्ट्रपती दी पहला परवान गीतों बिना किसे विदेशी राजतों कोई पदवी स्विकार नहीं करनेगे ते इस सबंदी साधी मान योग सुप्रीम कोट एक मुकदमी दा फैसला सुनां दे होए कि है कि जड़े अवार दिते जा सकते ने सनमान दिते जा सकते ने ते परंतु उन्हों भी उपादिया वांग नहीं वरतिया जा सकता पाव उन्हों अपने नामनाल जोड के नहीं वरतिया जा सकता अपने नामनाल अगेतर जां चे शतंतर तावा पा आरती नागरेकानों उप्रदान की तियांगा यहान. ये शतंतर तावा हान पाशन, विचार परगट करण दी शतंतर ता, हथ्यारां तो बिना शान्तिपूर को तरीक्दल एकठे होन दी शतंतर ता, संग, संस्ता, यूनियन जा क्यों कोपरेटिव सोसा की बनांते अस्तांतर था, कि तक अवी कुमनांता है, आर्ट दे हीस्ने देविचि नुवासितान बना बनांता है इस्तांतर था या अपना कित्ता चोणंति स्तांतर था ये छेतरन या स्तंतरतावने जड़ियां एह आर्टिकल उन्नी दे तहत पार्ती नागरिकानों परदान किते हैं यहान आर्टिकल वी दे विच अपरादा सबन्दी दोश सिद्धी बारे सुरक्षा परदान किते है है इस विच जिर कथित अपरादी हुंदे हन जिना ते कोई अपराद करन्दा दोश लग गया हो वे परंतों सिद्ध ना हो वे उनना दे कुछ अधिकार स्रक्षत कीते गया है इस विच कहा गया है कि कनून तोड़े बिना किसे व्यक्ति नो अपरादी नहीं ठहराया बाद दे विच पामें एक कनून बन जवे कि उस अपरादली सजा जादा है परंतों जिस व्यक्ति ने किसे खास समय ते कोई अपराद कीता है उसनों ओही सजा दिती जा सकती है जड़ी उस समय कनून ने निश्चत कीती हुई सी अधिक अपरादली एक तो ज़्यादा वरी सजा नहीं दिती जा सकती ते जिस व्यक्ति तो कोई अपराद लगाया गया होई दोश लगाया गया होई उस व्यक्ति नों कंपैल नहीं किता जा सकता कि उपने खिलाफ गवाही देवे परंतों जड़े गवाही नों मजबूत करन दे ले सबूत हन उता मंगे जा सकते हन ज सुतंतरता देदकारान दी कैटेगरी देविच अगला दिकार है जीवन अते निजी सुतंतरता दीस रख्या Article 21 सब तो महत्वपूर्ण दिकार इस नूं किहा जा सकता है किसे भी देश दे नागरिकान दा आर्टिकल 21 दे विच किया गया है कि किसे भी व्यक्ति नो नेश्चित कुनुनी विधी तो बिना उस्ते जीवन जा नेजी उस्त अंतरता तो वंचित नहीं किता जा सकदा एह अधिकार एहना महतवपूर्ण है कि 44th Amendment तो बाद एव विवस्ता कीते गई है 44th Amendment दे तहद कि एस अधिकार नो किसे भी हालत दे विच सस्पेंड नहीं किता जा सकदा पावच है एमर्जेंसी लगी होई होई ता भी एह अधिकार सस्पेंड नहीं किता जा सकदा बाकि तंतरता दे दिकारां दे विच अगला दिकार है सिख्या प्राप्ती दा दिकार आर्टिकल 21A सस्थ ने 2002 दे विच 86 मिस विदानक सोद नाल एस अधिकार नो मौलक दिकारां दी कैटेगरी दे विच शामल किता सी एस आर्टिकल दे विच किहा गया है कि 6 तो लेके 14 साल तक दे बच्चे नो फ्री दे कंपल्सरी एजुकेशन प्रवाइड करना सरकार दी जम्यवारी है सरकार नो जेड़ावी तरीका सूटेबल लगे उस तरीके नाल एस अधिकार दी पूरती नागर कांदेदी कर सकती है इस अधिकार नो प्रैक्टिकल रूप देन लेजी संस्थ दे बच्चेयां दा मुफ्त दे लाजमी सिख्यादा दिकार कनून 2009 पास किता सी जिस तहद काफी विवस्थावाँ पार्थ दे विच कीतियां गया हन सारे बच्चे ने जड़े उनानू छेतों लेके 14 साल तक दे बच्चे ने फ्री दे कंपल्सरी एजुकेशन राज प्रवाइड की तिजार ही है एस बार्ग दे विच सुतंतरता दे दिकारां दी के टीरी दे विच लास्ट दिकार है गृफतारी अते नजर बंदी वुरुदुस रख्या दा दिकार आर्टीकल 22 इसे विच केहा गया है कि किसे वी व्यक्ति नू उस दी गृफतारी दा कारं कायद विछ नहीं रख या जा सकता, अधे किसे व्यक्ति-नू अपणि huis मर्जी दे, गौनुनि सवाकार अर्टों, वकील तो, गौनुनि सहता लेंद सु नहीं रोख हैarna जा सकता जे मेजिस्ट्रेट ने रिमार्ड देता है ताहीं किसे विक्तिनों चौवी कंटे तो ज़्यादा हिरास्त देविच रख्या जा सकता है परन्तु एस अदिकारते हे रोक है कि यहे दूशमन विदेशियानों नहीं परदान किता जावेगा अते निवार के नजरबंदी दी ववस्था करन वाले किसे कनून अदीन गरिफ्तारी गरिफ्तार कीते विक्तिनों यदिकार प्राप्त नहीं है क्योंकि पार्त देवचे निवार के नजरबंदी दा कनून बनाउन दी ववस्था है एहे जड़ा आर्टिकल है वो भी एहे अथॉर्टी सरकार नों दिन दा है कि निवार के नजर बंदी सरकार बना सकती है निवार के नजर बंदी दपाव है कि किसे व्यक्ति नों करून तोड़न तो पहला ही नजर बंद किता जा सकता है जे एहे डर होवे सरकार्नों की एहे व्यक्ति सुतंत्र रहके कनोन दी उलंगना करेगा, कनोन तोडेगा तीसरा साथा मुखवर्ग है अधिकारांदा शोशन वुरुद्ध अधिकार राइट अगेंस्ट एक्सपोलाइटेशन आर्टिकल 23 और 24 इस केटेगरी देविच पहला दिखा रहा है मनुख्ही वपार अते जबर्न मुझदूरी दी मनाही आर्टिकल 23 इस विच कहा गया है कि मनुख्ही वपार, बिगार अते जबर्न मुझदूरी करवाओन दी मनाही है एक सजायोग आपराद है, परेंटे सरकार राज राज रहा कि किसे जन तक उदेश लहीरा आइज मीं सेवा लागू कर सकते है कि यृविटी सेरे षह समया है, तर्म देदा आरते, नसल देदा आरते, जात या वर्ग देदा आरते, कोई विद्करा नहीं करेगा, जड़ी ड्योटी देनी है, सारे नागरिकानों देवेगा इस वर्ग देविच दूसरा अधिकार है, आर्टिकल 24, बच्यानों कार खान्या विच लगाउन दी मनाही इस आर्टिकल 24 देविच बच्यानों किसे कार खाने देविच, किसे माइन देविच, जांकिसे होर जोखों पर इतन देविच नहीं लगाया जावेगा, जेथे उनादी सेहत नों, उनादी लाइफ नों कोई खतरा होगे साथा चौथा मुखधिकार है तार्म के स्तंतरता दादिकार, आर्टिकल 25 तो लेके अठाई तके है, एस आदिकार दा विच्थार सानों मिलदा है एस सदिकार देता है एस वर्गदेवच वरस्ता कीतिगी है सबतों पहला तर्मदी उस्तंतर ता आर्टिकल पच्ची सविदान सारे लोग कारूं पामे हो नागरिक हो पामे गैर नागरिक हो तो अगले करनले लोग एक लेम नहीं कर सकते हैं गतिविदी आर्थिक वितिया राजनितिक होवे, परतर मिनाल जुड़ी होई वी होवे, वो थे राज इंट्रिफिरस कर सकदा है, और राज को एक होरदकार है, कि समाजपला इदे कम कर लई, निर्तोनी राज नो रोकिया जा सकदा, किसे तार्मेक मानता दे दा आर्थे, और आर्थे, निर्तोनी राज सारे वर्गां दे हिंदुआ लई, खोल सकदा है, कोई संस्ता इस्ता विरोध नहीं कर सकदी, यह सदा आर्थे चैलेंज नहीं कर सकदी, राज दे बनाय होई कनून नो कि यह साधे आर्टिकल 25 दे इंदित्ते द का आर्थी उलंगना कर दा है, त अगला अधिकार है एस वर्ग दे विच तार्मिक मामल्यांदा परबंद करनदा अधिकार आर्टिकल 26 अधिकार आर्टिकल 26 दे विच दिता गया है अधिकार आर्टिकल 27 कहनदा है कि सरकार कोई भी ऐसा टैक्स नहीं उगरा सकती लोकां तो जिसे टैक्स तो कठा होया पैसा किसे खास तर्म दी प्रमोशन ली वरतिया जाना होई किसे खास तर्म दी राखर खावली वरतिया जाना होई इस तो अर्थ है कि कोई तर्मिक टैक्स देन ली लोकां नोग नहीं किता जा सकता कोई तर्मिक टैक्स नहीं लगाया जा सकता लोकां दे एस वर्ग दे विछ आकर दे विछ है आर्टिकल ट्वेंटेट इस विछ किया गया है कि किसे भी सरकारी सिख्या संस्था दे विछ था आर्म की सिख्या नहीं दिती जा सकेगी अते राज तो मानता प्राप्त अते राज तो सहता प्राप्त करनवालियां सिख्या सस्थावाने स्कूल काल्ज ने उना दे विच किसे व्यक्ति नो उस दी इच्छा दे वरूद तार्म कि सिख्या नी दिती जा सकती अते ना ही इस तरह दियां विद्धिक संस्थावां दे विचि जे कोई तर्मिनार जुड़ी होई प्रेर हो रही है, पाठ पूजा हो रही है, उस विच शामल होन लही किसे व्यक्ति नू मजबूर किता जा सकता है, व्यक्ति अपनी सेमती दे नार ही सकूल कॉलज दे विच ह जा सकता है, जड़ी किसे स्कूल या कॉलज दे विच हो रही होवे, सद्धा पांजमा मौलक अदिकार है, सब्याचार अते विद्धिक अदिकार, इस विच दो आर्टिकल है, आर्टिकल उनती दे विच का अटिगनतियां दे हितां दे सुरख्या दी गरंटी दिकी है, इस दे राज दे परबंध अदी इन चल रही किसे विद्धिक संस्था ज़ा राज तो कोई सहयता लाए रही किसे विद्धिक संस्था दे विच किसे विव्यक्ति नूँ तर्म नसल जात पाशा दे दारते दाखला दे न तू इनकार नहीं किता जावेगा, काट गनतियां दे एक तर भीद्य के लिए मनें दन्टिक पा सकत नुआ बिद्य के लिएी हमें। अधिकार लोने करते हम दितने हैन रनी है। जादियाँ भीका जभीका तगणती हम आघ। दे विचुप। वह अपनी मर्जीदियाँ विद्धी की सहनस्थां स्थाप्त कर साकई द्याने इन दा स्चालन कार सकत। यानने। ए राज ने, कि ए सदा आर्टे वित्ति उत्करा ने हैं। कीई रच ने कि जएकर राज देज और पॉई प्रॉपर्टि एकुएटिily किती जा रही ने है। उसे विचे कोई काटगिनतियां दा कोई स्कूल कालेज ओंदा है ता उसते बदले जो मौवजा देता जावेगा जो राशी देती जावेगी वो एनिक जरूर होवेगी कि जिनिक प्रापटी प्राप्त किती गी है उनिक प्रोपर्टी का टिगनतियां किसी होर स्थान थे उसारी कर सकन ते चीमा अधिकार है सविधान को उपचारांदा अधिकार इहे अधिकार बहुत महत पूर्ण है इस अधिकार सबंदी डॉक्टर बी आर अमेदिकर जी ने कहा से कि इस तो बिना सडस्विधान है जड़ा वो एक डेडलेटर है इहे अधिकार पिछले पांच अधिकारा अनु लागव करवाण दा वादा करता है घ्रंटी दिनता है अधिकल दे विच बार अधिकर विच कहा गया है कि ते एस गरंटी नूँ सरकार्क हो नी सकती और ते इस जदो सप्रीम कोट दे विच अप्रोच किती हैं दी है किसे नागर के दोरा अपने किसे अधिकार दी सुरख्या लई ता सप्रीम कोट कोई भी ओडर डिरेक्शन जा रिट जारी कर सकती है पांचे तरह दिया रिट ने जड़ियां बाई नेम इस आर्टीकल दे विच दितियां गई हैं उना दो विचों किसे भी एक रिट नूँ जारी कर सकती है जड़िवी साधी सुप्रीम कोट अप्रोप्रियेट समझे ए पांचे जड़ियां रिट आ हैं इना दे विच पहली र देश रिट आफ हैबियोस कारपस इह लतीनी पाशादा शब्द है हैबियोस कारपस इसता अर्थ है कि व्यक्ति नूँ अपना श्रीर रखन दा अधिकार है इहे रिट उदों जारी कर दी है सुप्रीम कोट जदों किसे व्यक्ति नूँ गैर कनूनी तोरते बंदी बढ़ा गया हुए किसे व्यक्ति नूँ बिना रिमानतों किसे जेल देविची जहां पॉलिस स्टेशन ते रख्या गया हुए ता सुप्रीम कोट इहे और जारी करके इस तरह दे व्यक्ति नूँ तुरंत रहा करन्दा होकम दे सकती है दूसरी रेट है रेट आफ मैंडमस परम दिन रख्या आथ गर्ता है कि वी कमांड असी अधेश दे सकते हाँ जहां जदों किसे सरकारी ओदिकारी दी ला परभा ही कारन जान जयमेवरी न बॉनकार्ण न नागरिकां दे अधिकारां दी उलंगना हो रही होगे ता ओ नागरिक सुप्रीम कोट पहुँच कर सकते अपकी तो आठे इहे डिवती न वाउन दे ना आवन ना गर काई दे मौलक अदिकारां दी उलंगणा हो रही है एहे जो रिट है वह सरकारी अधिकारिया नों जारी कीती जान दी है तीसरी रेट है रेट आफ प्रहिप्शन मनाही अधिश जोनों किसे हेटली अधालत दे विच कोई केस पैंडिंग होवे था केस नाद से बन दे तो कोई भी तिर सुप्रीम कोट अप्रोच कर सकती है कि जड़ी कोट साड़ा केस सुन रही है उस कोट कोड जान ट्रिबूनल कोड यह शक्ती ही नहीं है कि उस साड़ी केस दी सुनवाई कर सके वो अपने अधिकार खेतर तो बाहर जा रही है यह से नाद मेरे किसे मौलक अधिकार दी उलंगना हो रही है कि जड़ों कोई तेर एह कलेम कर दी है जे सुप्रीम कोट उच्चत समझे एस कलेम नो वाजब समझे ता मनाही अधेश जारी कर सकती है सुप्रीम कोट रेट आफ प्रहिपिशन जारी कर सकती है अधिय हेटली अधालत नो वो केस सुन तो रोख सकती है चौथी रेट है अधिकार पर इच्छा अधेश रेट अफ कोवरेंट हो एहे जड़ों की व्यक्ति गैरक नो ने तौरते किसे और नो हत्याउन दी कोशिश करता है ता जेड़े व्यक्ति दा इस कार न मौलक अधिकार दीव लंगना होई होई जिस व्यक्ति दो चढ या गया होईए उपौएंटमेंट तो, उस दी किलेम दे बावजूद, उस दी राइट извावजूद पर शely जर्ब नहीं करदा ता उस व्यक्ति नो कोवरेंट ओदा ओडर जारी करके रिट जारी करके अदाल्त ओदा रोक सुंबालन तो रोक सकती है पंजमी रिट है उत परेखन अदेश रिट ओफ सर्चुररी सर्चुररी है जड़ी ए भी प्रहिबिशन देवांगी है इनन दा सिर्फ डिफरेंस ए है कि जो प्रहिबिशन दी रिट है वो केस दे चल दे विच दिती जांदी है अथे जो रिट ओफ सर्चुरी है यह केस दा फैसला हों तो बार्च दिती जांदी है इस उत्परेखन अदेश्ट अर्थ है कि जो दो सुप्रीम कोर्ट नो लगए कि हेटली अदाल्त ने कोई ऐसे केस दा फैसला कीता है जीस केस नो सुनदा उदे कुल हाक नी सी अदे कार नी सी उस दे जहा करना किसे दे मौल के दे कार्दी उलंगना होई है ता सुप्रीम कोर्ट रिट अफ सर्शोरी जारी करके हेटली अदाल्त जान ट्रिबूनल दे फैसले नो रद कर सकती है अते जड़ा पीडत व्यक्ती है उस दे दिकार दी रख्या कर सकती है मौल के दिकारांदा अध्यान करन तो बाद दसी एसिटे दे पहुंच सकते है कि स्वधान दे विच मौल के दिकारांदा वरन नो बहुत जादा विस्थार दे विच कीता गया है परन्तूस अनू एवी त्यान चे रखना चाहिदा है कि एक व्यक्ती दे दिकारांदे विच कार और समाजिक शान्ती दे विच कार एक बड़ा डेलीकेट जा रिलेशन होंदा है व्यक्ती दे दिकारांदे जे खुला चड़ा जानदा है समाजिक शान्ती खत्रच पह सकती है समाजिक शान्ती दे नांते जे सरकार नूँ अनलिम्टड पावरां देती हैं जान दिया हन ताम व्यक्ति दे अधिकार का तरेच पैसा कदे हन एस डेलिकेटर रिलेशनशिप नूँ बड़ा मेंटेन करना बड़ा एक पेची दा कम होंदा है जिते डेटेल दे विच मौलक दिकार रांदा वर्नन है उते जरूरत पैन ते मौलक दिकार रांदे सरकार नू रोक लाणदा भी दिकार दिता गया है शक्ती दिती गी है इसलिए साड़ा गिड़ा मौल के दिकार रंदा चैप्टर है उह साड़े सविदा आंदा एक बहुत महत पूर्ण अंग है बहुत बहुत तानवाद गुड लग